हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। जैसे कि अब आप लोगों को पता है एग्जाम नज़दीक आ रहा है, तो बच्चों का जो टेस्ट है वो उसमें स्कोर भी बढ़ रहा है, कुछ बच्चे पैनिक कर रहे हैं। तो आज की लेक्चर में, आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे जो टेस्ट नंबर फोर कंडक्ट करवाया था उसका क्या सेफ स्कोर था, क्या कट ऑफ जाता अगर ये एग्जाम होता। अभी भी लास्ट का जो हमारे पास सात से आठ दिन बचे हैं, किस तरीके से इसको हमें यूटिलाइज करना है ताकि हम लोग जो है अपना परफॉर्मेंस और इन्हांस कर सकें एग्जाम में। तो जो लोग भी इस चैनल पे नहीं हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हर एक अपडेट मिलता रहे। जैसे कि रक्षाबंधन अब आप लोगों का आने वाला है, तो यहाँ पे आप लोगों को फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट वापस से अवेलेबल करवा दिया गया है। खासतौर पे पटवारी जूनियर असिस्टेंट की जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, इलेक्शन का इस पे कोई असर नहीं होगा, आपके एग्जाम टाइम पे ही कंडक्ट होंगे। तो अपने दिमाग में जो एक सेकंड थॉट आ रही है उसको अभी ही हटा दीजिए। बाकी आप लोग हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे आपको डेली फ्री टेस्ट जो है वो भी प्रोवाइड करवाए जाते हैं और जितनी भी अपकमिंग वैकेंसीज है उनके लिए लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज आपको वहां पे मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट करे। सबसे पहली बात करेंगे इस टेस्ट के ऊपर। देखो टेस्ट नंबर फोर की अगर बात करें, जनरल नॉलेज इस बार ईजी लेवल की थी फॉर ए चेंज। आप लोगों के न्यूमेरिकल एबिलिटी भी थोड़ी सी इजी टू मॉडरेट थी, क्वेश्चंस वहां पे डुएबल थे। आप लोग अगर अच्छे से तैयारी कर रहे हैं तो बच्चे वहां पे सॉल्व भी कर रहे हैं। आप लोग इन दोनों सेक्शन में फिफ्टीन प्लस और फोर्टीन प्लस जो है स्कोर कर सकते थे। जनरल ENGLISH में कुछ क्वेश्चंस मॉडरेट लेवल के थे, लेकिन यहाँ पे भी जो है बच्चों ने अच्छा परफॉर्म करा है। एक दो क्वेश्चंस पे थोड़ा से डाउट है, उसको हम लोगों ने एज it is अभी छोड़ दिया है। पेपर में भी आपको उस तरीके के क्वेश्चंस दिखते हैं जिसमें थोड़ी सी एक दो क्वेश्चंस में एरर आपको देखने को मिलते हैं, बट कोई मसला नहीं है। कंप्यूटर की बात करें तो मॉडरेट लेवल का था और थर्टीन प्लस यहाँ पे एक अच्छा स्कोर कंसीडर किया जाएगा इस पर्टिकुलर टेस्ट में। अगर यही टेस्ट आपका पेपर में होता तो इसमें जो स्कोर है वो आपका फिफ्टी नाइन टू सिक्सटी वन जो है वो एक अच्छा स्कोर कंसीडर किया जाता। अब देखो यहाँ पे सिक्सटी वन मैं क्यों कह रहा हूँ आपको मैं थोड़ा सा डिटेल में बताता हूँ। फिलहाल तो आप लोग नोट कर लो, जूनियर असिस्टेंट का जो अगला टेस्ट होगा वो बीस अगस्त को होगा। अभी तक हम लोगों ने जो ढाई सौ प्लस टॉपिक टेस्ट की बात करी थी सब अपलोड हो गए हैं। आज आपके बीस के बीस सेक्शनल टेस्ट अपलोड हो चुके हैं और पांच फुल लेंथ टेस्ट भी अपलोड हो चुके हैं। ये जो टेस्ट होगा ये आप लोगों का एक कॉन्फिडेंस बूस्टर की तरह होगा। आप जिसको अटेम्प्ट करोगे तो आपको कॉन्फिडेंस जो है वो और बढ़ेगा ही बढ़ेगा। तो ये आपके जो हैं टेस्ट जो है ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं। अभी ठीक दो घंटे बाद हम लोग वापस से एक मिनी मॉक टेस्ट जो है वो कंडक्ट करवाएंगे, जिसमें आप लोगों के आज हम लोग तीन सेक्शंस को कवर करेंगे। जीके, MATH नहीं होगा आज, जीके, ENGLISH और जिसमें कंप्यूटर जो है उसमें हम तीस क्वेश्चंस को लाइव में डिस्कस करेंगे। दस बजे ठीक क्लास होगी, आप लोग उसमें भी क्लास में जुड़ना और कोशिश करना कि बीस पच्चीस स्कोर आप लोग वहां पे भी कर लें। अब देखो ओवरऑल अगर मैं बात करूं, यहाँ पे बच्चे जो टेस्ट हैं वो दे रहे हैं। देखो सीरियस एस्पिरेंट यहाँ पे टेस्ट दे रहा है, बहुत सारे बच्चे जो है यहाँ पे आप लोग एक आइडिया लगा सकते हैं कि टेस्ट दे रहे हैं। ओवरऑल देखो अभी क्या है कि कुछ बच्चे हैं जो ना सिक्सटीज में स्कोर कर रहे हैं, सेवेंटीज में तो इस बार सिर्फ दो बच्चे गए हैं अभी तक, सिक्सटीज में, या फिर अगर मैं बात करूं मेजॉरिटी जो है फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी में यहाँ पे स्टैंड कर रही है। एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा उन बच्चों के लिए खासतौर पे जिनका स्कोर अभी मान लो नहीं उतना बन रहा कि वो नहीं कर पा रहे, या फिर मान लो वो नहीं कोई भी कट ऑफ क्रॉस कर पा रहे। देखो मॉक टेस्ट हम लोग देते हैं दो रीजंस के लिए। पहला रीजन ये आता है कि हम लोग अपने नेगेटिव मार्किंग जो होती है उसके ऊपर काम कर सके, उसको कम कर सकें, और दूसरा जो होता है वो होता है टाइम मैनेजमेंट, कि हम लोग जो है टाइम मैनेजमेंट को जो है उसको सीख सकें। ये बेसिक पर्पस रहता है आपके मॉक टेस्ट का, ठीक है। और हाँ, ऐसा नहीं होता कि आप लोग घर पे अगर बीस तीस नंबर लेके आ रहे हो, पेपर में जाकर सीधा सेवेंटी एटी ले आओगे, ऐसा नहीं होता। आप लोग मोर और लेस वहीं पे आगे पीछे घूमोगे पेपर में, लेकिन एक चीज जो है वो बहुत ही ज्यादा काम करती है। अब जैसे कि आप लोगों का एग्जाम पच्चीस तारीख को है, मैं आप लोगों के साथ एक एग्जाम्पल शेयर करूंगा। अभी सुपरवाइजर का आप लोगों ने देखा है एग्जाम हुआ था, जो उसमें रैंक सेकंड आए हैं जो हमारे साथ जुड़े थे, उनसे जब मैंने बात करी उन तो उन्होंने ये कहा था कि सर हम लोगों ने सुपरवाइजर के ना सारे टेस्ट दिए थे, सिर्फ एक टेस्ट था जिसमें ना मैं कट ऑफ जो है वो क्रॉस कर पाई थी, बाकी टेस्ट में ना हमेशा थोड़े से मार्जिन से रह जाता था। लेकिन जो एग्जाम सुपरवाइजर का हुआ था उसमें क्या हुआ था, उसमें ना स्पेशलाइजेशन थोड़ी सी आउट ऑफ द बॉक्स आई थी, किसी भी बच्चे ने वो नहीं पढ़ा था, और स्पेशलाइजेशन ऐसी थी जिसमें एवरेज स्कोर ना थर्टी फाइव तक जो है वो हो सकता था, और उतना स्कोर उन बच्चों ने करा, लेकिन एकदम रिलैक्स होके शांति के साथ उन बच्चों ने बाकी जो एक जनरल सिलेबस था साठ नंबर का उसको अप्रोच करा और वहां पे उन्होंने फिफ्टी फाइव प्लस जो है स्कोर करके रैंक सेकंड में खत्म करा। मॉरल ऑफ द स्टोरी, ये जो कहानी मैंने सुनाई है वो क्या है कि आज की डेट में मान लो आप लोगों का कट ऑफ स्कोर क्रॉस कर रहा है नहीं कर रहा, कुछ बच्चे होंगे जिनका हर एक टेस्ट में कट ऑफ जो है वो क्रॉस किया, सिक्सटी फाइव होंगे, सेवेंटी होंगे, कुछ बच्चे होंगे जिनके फिफ्टी एट, फिफ्टी नाइन, फिफ्टी फाइव तक होंगे। पेपर में ये टेस्ट के स्कोर कहीं मैटर नहीं करेंगे, ठीक है। ये अगर आपके बहुत अच्छे हैं तब भी, अगर नहीं आ रहे तो भी, जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी वो ये है कि अभी जो मैंने आपको कहानी सुनाई उसमें एक पॉइंट बताया था, अगर स्पेशलाइजेशन डिफिकल्ट आई थी तो उन्होंने बिल्कुल शांत दिमाग के साथ, ठीक है, बिल्कुल शांत दिमाग के साथ बाकी सेक्शंस को अप्रोच करा था और उन्होंने वहां पे जाके 55 प्लस स्कोर कर दिया था 60 में, जो कि बहुत सारे बच्चे इस सेक्शन के बाद पैनिक कर गए थे और वही 45 50 इन्होंने भी स्कोर करा, जिसकी वजह से इनका टोटल वहां पे उस लेवल पे टच नहीं कर पाया। अब अगर आपके पेपर में भी मान लो ऐसी चीज होती है, एक आधी सेक्शन मान लीजिए आपके पेपर में बहुत डिफिकल्ट आई है, सपोज आप लोगों का सबसे स्ट्रॉन्ग सेक्शन जीके है, जीके ही इतना डिफिकल्ट आया है कि बीस में से आपने सिर्फ दस क्वेश्चंस को पढ़ा है, दस क्वेश्चन मान लो ऐसे आए हैं जिसके बारे में आपको कुछ नहीं पता, नो डाउट आप टेस्ट में 65 स्कोर करते हो, 60 करते हो, 70 करते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। पेपर में उस टाइम पे भी आपके दिमाग में ये नहीं होना चाहिए कि सर हमारा पेपर तो ख़राब हो गया, मेरा पेपर बर्बाद हो गया, अब मैं क्या करूँगी या क्या करूँगा। आपके दिमाग में ये होना चाहिए कि जो बाकी के 60 है, और नो डाउट अगर एक सेक्शन डिफिकल्ट है तो वो बाकी की सेक्शन इजी होंगी। टारगेट ये लेके चलना है कि इसमें हम लोग अच्छा परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पे जब हम लोग इस तरीके की अप्रोच करेंगे ना, तो आज सुबह भी मैंने आप लोगों को कहा था कि एकदम शांत दिमाग से अब ना हमें क्या करना है, अब जो लास्ट के दिन बचे हैं उस शांत दिमाग में हमें करनी है रिवीजन। रिवीजन किसकी करनी है? खुद के नोट्स की, ठीक है। हमें खुद के नोट्स को रिवाइज जो है वो करना है। और पेपर में जब एग्जाम हॉल में बैठेंगे, जो 80 मिनट आपके पास होंगे ना, उसको बस आपको ये नहीं देखना कि मेरे को ये टारगेट लेके जाना है, मेरे को 70 प्लस स्कोर करना है, मेरे को 60 प्लस स्कोर करना है, या आपको ये दिमाग में नहीं होना चाहिए कि मेरी ये सेक्शन तो बहुत स्ट्रांग है, इसमें तो मैं 20 में से 20 ही कर लूँगा या कर लूँगी। ये चीज़ आपके दिमाग में नहीं होनी चाहिए। आपके दिमाग में बस ये होना चाहिए कि जब आपको एग्जाम हॉल में पेपर मिला, आपको बस आराम से वो 80 मिनट्स वहाँ पे उसको एग्जीक्यूट करना है। जो बच्चा अपनी तैयारी का एक एवरेज एस्पिरेंट एग्जाम हॉल में 75% ही एग्जीक्यूट कर पाता है, अगर आप लोग 85% या 80% भी अपनी तैयारी का एग्जीक्यूट कराओगे, आपकी सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। और ये कैसे होता है? ये होता है जब आप लोग बिल्कुल आराम से एग्जाम हॉल में बैठ के पेपर करोगे। नो डाउट अगर आपके पेपर में मान लो 10 क्वेश्चन या स्टार्टिंग में 20 क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट आ गए, आप लोगों ने MATH में पढ़ा है, नंबर सीरीज पढ़ा है, आपने MATH में टाइम एंड वर्क बहुत अच्छा कमांड है, पेपर में ऐसा क्वेश्चन आगे नहीं निकला, तो उस टाइम पे ना वहाँ पे पैनिक नहीं करना। वहाँ पे एक प्रैक्टिकल अप्रोच होनी चाहिए कि अगर ये क्वेश्चन नहीं निकल रहा मैं दूसरा निकालूंगा। नंबर मेरे को पेपर के लिए जो मेन टारगेट होगा वो होगा कि ईजी क्वेश्चंस तो मैं सारे करके आऊँ, क्वेश्चंस पे बैठना नहीं है। और आप लोग बहुत अच्छे जा रहे हो। देखो मैं आप लोगों के टेस्ट जो है एनालिसिस उसका देखता हूँ, सेक्शनल टेस्ट का भी देखता हूँ, ओवरऑल का भी देखता हूँ, टॉपिक टेस्ट भी देखता हूँ, लाइव क्लासेस में भी देखता हूँ। तो तैयारी है, आप लोग मेहनत करके यहाँ तक पहुँचे हो। आप लोग वो 10,000 बच्चों में हो जिन्होंने टाइपिंग जैसा डिफिकल्ट फेज जो है वो क्वालिफाई करा है। और दिमाग में अब ये नहीं होना चाहिए कि सिर्फ इतनी वैकेंसीज हैं कैसे करेंगे, कोई बच्चा कितना अच्छा कर रहा है, कोई कितना ख़राब कर रहा है, आपको सिर्फ अपनी तैयारी पे फोकस करना है। मैं आपको आज भी गारंटी दे सकता हूँ कि आप लोग पेपर में आज जितना भी स्कोर कर रहे हो प्लस फाइव करके आओगे ही आओगे, अगर आप इस अप्रोच से चलेंगे तो। जो लास्ट में आप लोग कहते हो ना कि नंबर हम ना एक रुक गए हैं, बढ़ नहीं रहे 50, आप में से बहुत सारे बच्चे अभी भी कमेंट करेंगे कि सर हमारे नंबर इसी रेंज में आ रहे हैं। पेपर में भी सिर्फ प्लस फाइव होके आओगे कि अगर आप लोग पेपर में पैनिक नहीं करोगे किसी भी केस में। अगर पेपर बहुत ईजी आ गया तब भी हमें ओवर एक्साइटमेंट के साथ नहीं जाना। ये ना मैं हर चीज़ हर पेपर से पहले रिपीट करता हूँ, रीज़न यही है कि ये ही एक माइनर गलती है जो बहुत सारे बच्चे करते हैं, और जो नहीं करते हैं उनके एग्जाम्पल मैंने भी आपको दी, वो सेकंड रैंक या टॉपर्स में आके ख़त्म कर देते हैं पेपर को। तो बाकी उम्मीद है कि आप लोगों का भी ऐसा ही होगा। ऑल द वेरी बेस्ट, मिलते हैं अब आप लोगों से 10 बजे। ये है आज का टेस्ट, इस पर अब हम लोग नहीं जाएंगे।
कितने बच्चों ने किया। लेकिन हाँ, जो बच्चे कहते हैं ना कि सर कुछ बच्चे बहुत जल्दी देते हैं, मैं आपको ये बता देता हूँ कि हमारे पास ना पूरा डिटेल आ जाती है कि कौन सा बच्चा कितने टाइम में पेपर को खत्म कर रहा है, तो वहाँ से हमें पता चल जाता है कौन जेन्युइन है या कौन सिर्फ टाइम पास के लिए ही टेस्ट दे रहा है। बाकी ऑल द वेरी बेस्ट, आराम से तैयारी करो। मिलते हैं हम आप लोगों से दस बजे लाइव क्लास में। उसके लिए क्वेश्चंस को रिवाइज करके आना। आज का टारगेट है twenty five plus out of thirty, तो देखते हैं कितने बच्चे उसको मीट कर पाते हैं। Okay guys, bye bye, take care, all the very best, see you soon. जो लोग ये टेस्ट देना चाहते हैं आप लोग TRIPLE S ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। बाकी बात करेंगे रात को। अभी के लिए इजाज़त, हैव अ नाइस डे।